A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में CSBC ने रिक्रूटमेंट निकाली थी दोस्तों स्वाभिमान बटालियन को लेकर, जिसमें कि एक अच्छी खबर, खुशखबरी आ रही है। जी हाँ दोस्तों, Lady Constable की वैकेंसी थी ये स्वाभिमान बटालियन की, जिसका Joining Date दे दिया गया है और योगदान करने के लिए भी अपडेट आपको मिल चुका है। तो जो भी छात्राएं यहाँ पर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं उन सभी के लिए ये छोटा सा अपडेट है। तो प्लीज़ ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बार बार यहाँ पे हर बार आपको लेकर आते हैं नई वैकेंसीज के भी अपडेट। तो Education key86 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, बेल आइकन दबा लीजिएगा। दोस्तों लेकर चलते हैं आपको CSBC की इस ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे अभी थोड़ी देर पहले एक अपडेट आया है और इस अपडेट में ये नोटिस दिया गया है कि यह एडवर्टाइजमेंट संख्या 1/2020 है, यहाँ पर देख सकते हैं, और बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन को लेकर इसका नोटिस जारी किया गया। तो चलिए मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूं और आपको बताता हूं कि यहां पर जिन छात्राओं का सिलेक्शन हुआ है उनका Joining Date कब से और कब तक है, उनको योगदान कब तक करना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार पुलिस के अंतर्गत बिहार स्वाभिमान बटालियन को लेकर अनुसूचित जाति की चयनित महिला उम्मीदवार को एडवर्टाइजमेंट संख्या 1/2020 के अधीन सिपाही के पद पर योगदान के संबंध में ये सूचना दी जा रही है। केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा बिहार पुलिस के अंतर्गत बिहार स्वाभिमान बटालियन में सिपाही पद के चार सौ चौवन पदों की ये जो वैकेंसी, ये जो चार सौ चौवन पदों की जो वैकेंसी निकाली गई थी, इनके लिए चयनित और अनुशंसित अभ्यर्थियों की सूची 19 फरवरी 2021 को राज्य के प्रमुख समाचार पत्रों पर भी परिषद की वेबसाइट पर भी प्रकाशित की जा चुकी है। जैसा कि मैंने आपको बताया भी था, 19 फरवरी को इसका रिजल्ट आ चुका था और जो भी चयनित और अनुसूचित अभ्यर्थी हैं वो 1 मार्च से लेकर 25 मार्च के बीच, जी हाँ दोस्तों, अपने कार्य दिवस के ऊपर पे यहाँ समादेश और बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन को लेकर वाल्मीकि नगर बगहा कार्यालय व्यक्तिगत रूप से पहुंचे। तो यहाँ पे आपको योगदान करने पहुंचना है दोस्तों। ये एक एड्रेस दिया गया यहाँ पर, जी हाँ, पुलिस बटालियन स्वाभिमान पुलिस बटालियन वाल्मीकि नगर बगहा कार्यालय है यहाँ पर। यहाँ पे आपको जाके अपना योगदान देना होगा। तो जिन छात्राओं का यहाँ पे हुआ है सिलेक्शन, उनका लिस्ट भी नीचे कमेंट बॉक्स में दिया गया है और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और मैं वो लिस्ट अभी आपको दिखला देता हूँ यहाँ पर। तो उम्मीदवार अपने जो भी मूल प्रमाण पत्र हैं वो क्या-क्या लेकर जाने हैं, शैक्षणिक योग्यताओं को सारा प्रमाण पत्र होगा आपके पास, वो लेकर जाना है। खासकर आपको मैट्रिक और इंटरमीडिएट का, जी हाँ, जो भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसको सर्टिफिकेट लेकर जाना है। जाति प्रमाण पत्र भी अपना लेकर जाना है, जो कि अभी आपका बना हुआ कम से कम छः महीने के अंदर का होना चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। बिहार राज्य के स्थायी निवासी होने का संबंधी प्रमाण पत्र, यानी कि अपना निवास प्रमाण पत्र भी बनवाना होगा आपको, ओके, लेकर जाना होगा। स्वतंत्रता सेनानी के अगर नाती पोते हैं या उनसे रिलेटेड हैं आप, तो यहाँ पे आपको जी हाँ उसका भी सर्टिफिकेट लेके जाना होगा। बिहार राज्य के गृह रक्षक यानी कि होम गार्ड में अगर आप पहले से वैकेंसी जॉब कर रहे हैं तो उसका भी प्रमाण पत्र आपको लेकर जाना होगा। और एक फोटोयुक्त पहचान पत्र और साथ में मतदाता पहचान पत्र और ड्राइविंग लाइसेंस के आधार कार्ड, ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी होंगी। तो ये एक छोटा सा निर्गत अपडेट किया गया था योगदान को लेकर। तो निर्धारित अवधि में योगदान तो अन्यथा आपकी उम्मीदवारी यहाँ पे फिर रद्द कर दीजिएगा। तो जो भी यहाँ पे योगदान करने के लिए जिनका लिस्ट में नाम दिया गया है वो एक तारीख से लेकर 25 तारीख के बीच में आपको जाकर यहाँ पर अपना योगदान देना है। तो ये वो लिस्ट है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं इस लिस्ट में। जी हाँ, जिन छात्राओं का नाम है यहाँ पे, तो कम्प्लीटली यहाँ पे अगर हम बात कर ले तो जो भी छात्राओं का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है टोटल 431, यहाँ पे चार सौ चौवन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है, जहाँ पे इन वैकेंसी के रिगार्डिंग यहाँ पे आप अपना रोल नंबर के साथ नाम भी चेक कर सकती हैं। और जिन छात्राओं का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करें, और आप लोगों को व्हाट्सअप का यहाँ पे नंबर दिया गया है, आप लोग वहाँ भी आके मुझे मैसेज कर सकती हैं। तो जितने भी लोग हैं आप अबाउट में जाएं चैनल के, वहाँ से आप नंबर देख सकती हैं और आप मुझे मैसेज भी कर सकती हैं जिनका भी सिलेक्शन हुआ है। तो all the best for your best career. जी हाँ, आगे बढ़िए, अपनी तैयारी ऐसे ही जारी रखिए और भी बड़ी परीक्षाओं के लिए अगर आपने नौकरी यहाँ पे पा ली है तो। योगदान के लिए आपको ये सारा डिटेल मैंने यहाँ पे दिया है, तो जाकर एक तारीख से लेकर 25 तारीख तक मार्च के महीने में ही आपको अपना योगदान देना होगा। यहाँ पे ये संबंधित चीज़ें बताई गई हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं एक बार शेयर कर दीजिएगा, खुशखबरी है जी हाँ उन छात्राओं के लिए जिनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। तो जल्द ही आप लोगों का भी रिजल्ट आए, जिस एग्ज़ाम का आप लोगों ने परीक्षा यहाँ पे दिया है, जिस परीक्षा को दिया है। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो धन्यवाद मित्रों, चलते हैं अब अगली वीडियो में मिलेंगे जल्द ही। धन्यवाद।